राजस्थान की टूरिज्म इंडस्ट्री के लिए अच्छी खबर है कोरोना से उबर कर परियतन अब आगे बढ़ रहा है इस साल फरवरी से 16 मार्च तक प्रदेश में साड़े चार लाग से जादा परियतक आ चुके हैं इस महीने इस संख्या में और इजाफा होने की उम्मीद है प्रदेश में जनवरी से अब तक परियतकों की संख्या 15 लाख के आकड़े को पार कर गई है कोरोना की चलते पिछले साल 18 मार्च के दिन ही जैपूर के तमाम परियतकों को और सफारी को बंद कर दिया गया था इस से नकिवल टूरिज्म इंडुस्ट्री को बलकि होटल व्यवसाय को भी करोडों का नुकसान हुआ था लेकिन आज ये परियतन स्थल परियतकों से गुलजार नजर आ रहे है जैपूर आए परियतकों की बात करें तो 17 मार्च तक जैपूर के आमेर में 4,45,321 जंतरमंतर में 2,26,545 में हवा महल में 2,70,170 अलबर्ट होल में 1,60,967 सिसोधिया रानी बाग में 3,44,221 और विद्यधर का बाग में 4,273 परियतक आए आमेर मेहल में परियतकों का आना जाना लगा हुआ है मौसम भी बड़ा कुछ नुमा है ऐसे में परियतक आमेर मेहल को बड़ा पसंद कर रहे हैं वीकेंड्स यानी की सनिवार और दीतवार के दिन परियतक ज़्यादा मातरा में आते हैं प्रदेश में 1 सितंबर से परियतन को फिर से शुरू कर दिया गया था जैसे जैसे कोरोना का खौफ कम होता गया वैसे वैसे परियतकों की संख्या बढ़ती गई परियतन बढ़ने के साथ ही इस उद्योग से जुड़े लोगों के चहरे खिलने लगे हैं ETV भारत के लिए जैपुर से करंतिवारी की रिपोर्ट